नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का एक नई recruitment के साथ। एक नई recruitment की इन्फॉर्मेशन आपके सामने मैं रखूंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप jharkhand के हो तो ही इस वीडियो को देखें, अगर आप jharkhand के नहीं हो तो आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना टाइम को बचा सकते हैं। तो चलिए, जो लोग भी jharkhand के हैं उनसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप ऐसे recruitment और देखना चाहते हो तो बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर करें। अगर इस पर अधिक से अधिक लोगों का लाइक आया इस वीडियो पे तो जल्द ही आपको जो है एक और वीडियो देखने को मिलेगी recruitment की, जो jharkhand सरकार से संबंधित होगी। तो वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के बीच। तो चलिए, जैसा कि आप यहाँ से देख सकते हो, सर्किट हाउस देवघर की इमेज यहाँ पे लगी हुई है और यहाँ से देख सकते हो वाटर फाउंडेशन फाउंटेन की और डीसी ऑफिस देवघर की, और यहाँ से बाबा बैद्यनाथ धाम की इमेज यहाँ पे लगाई गई है। आप समझ चुके होंगे कि यह recruitment आई है देवघर से। जी हाँ, अब आपको देखो क्या करना है, बिल्कुल आप यहाँ पे आ सकते हो। देखो व्हाट्स न्यू के सेक्शन पे जब आप आते हो तो आपको यहाँ पे देखो इस जगह पे आपके काम की चीज़ यहाँ है, regarding recruitment in various post in Panchayat Raj department. तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हो तो आप यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख सकते हो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो, या फिर आप इंस्टाग्राम पे हो तो at the rate I Mithun Singh पे आप मुझे फॉलो करके वहाँ पे भी डीएम कर सकते हो, डायरेक्ट आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। और टेलीग्राम पे जुड़ जाए, वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएगी। तो देख लो यहाँ पे दो बातें लिखी गई है, फाइल यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है और सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो देखो वैकेंसी की अपडेट आपको यहाँ से इस एप्लीकेशन फॉर्म से मिलेगी और यहाँ से पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, क्या वैकेंसी आई हुई है और कितने पोस्ट के लिए recruitment आई हुई है देवघर जिला के लिए। तो यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो देखो देखना थोड़ी सी वेट करना होगा आपको, और जैसे ही थोड़ी वेट कर लोगे तो फिर आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगा, डाउनलोड होके आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगा। तो थोड़ी सी वेट करना एंड then आप डाउनलोड कर सकते हो। अब देखो जो लोग भी देवघर के हैं तो नीचे जो है एक बार ओम नमः शिवाय लिख के थोड़ा सा कमेंट बॉक्स को थोड़ा भक्ति वाला माहौल बना दें। अगर आप दूसरे धर्म से बिलोंग करते हो तो कोई बात नहीं है, आप जय हिंद जरूर लिखें। चलिए यहाँ से देख सकते हो आप ये recruitment की दो recruitment जो आई हुई है, यहाँ से देख लो, कनीय अभियंता की और दूसरा है लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर की। आप सैलरी नहीं, इसे मानदेय बोलते हैं, यानी कि आपका मान रखा जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हो दस हज़ार रुपये मिलेंगे आपको कंप्यूटर ऑपरेटर वाले को और इंजीनियर साहब को सत्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। अब देखो टोटल ट्वेंटी पोस्ट है, जिसमें से मैं आप सिर्फ दस पोस्ट की आपको बात बताऊंगा क्योंकि ये अनरिजर्व्ड है। अनरिजर्व्ड का मतलब ये होता है कि जनरल की सीटें ये दस है। एस सी एस टी के लिए देखो यहाँ पे एस सी के लिए तीन, एस टी के लिए दो, बी सी वन के लिए तीन और बी सी टू के लिए दो सीट को क्या किया गया है, रिजर्व रखा गया है। अब यहाँ से देख लो अगर आप अच्छी क्वालिटी की आपने क्वालिफिकेशन रखी है तो आपको वरीयता दी जाएगी। याद रखना, आप यहाँ से देख सकते हो जो चयन है वो इस प्रकार से किया जाएगा कि आपको जो है अंक जो है, देखो ज्ञान संबंधी जांच परीक्षा में तो जांच परीक्षा होगी, उसके अकॉर्डिंग आपका जो है रिजल्ट होगा। अब देखो मेधा सूची बनाने की पद्धति क्या होगा, देखो तीन गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा, सारी बातें देख लो आप आसानी से, तीन गुना छात्रों को लिया जाएगा। उसके बाद जो है इसी तरह से एक वर्ष के लिए ये वैलिड रहेगा, उसके बाद आपको क्या किया जाएगा ये लोग जाने, मुझे नहीं पता। अब देख लो ये बातें यहाँ से लिखी गई है, अगर आप चाहते हो अप्लाई करने के लिए तो देखो ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, एक्चुअली वो दूसरा वाला है जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन लेनी हो, जो मैंने ईमेल आईडी और जो इंस्टा आईडी बताई थी at the rate I Mithun Singh के, के ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हो। मुझे कोई भी डाउट हो तो वहाँ से आप मुझे पूछ सकते हो। तो थैंक यू सो मच, आपने वीडियो को यहाँ तक देखा। Keep learning, keep growing and most important इस वीडियो को शेयर करना है ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो रिगार्डिंग जॉब जो आपको jharkhand से देखने को मिले।